हेलो व्यूअर्स, तो इस वीडियो में मैं बात करूंगा LG G8X mobile में अगर कोई नेटवर्क इशू आ रहा है तो उसको आप सॉल्व कैसे करेंगे। तो कभी-कभी क्या होता है, आप किसी जगह पे ट्रैवल करते हो तो कॉल ड्रॉप होता है या इंटरनेट स्पीड बहुत ही ख़राब हो जाता है, तो इसका सॉल्यूशन है मेरे पास। तो मैंने एक्चुअली कलकत्ता में रहता था, तो जैसे ही मैंने अरुणाचल में शिफ्ट किया तो मेरे मोबाइल से कॉल कनेक्ट होने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। तो उसके बाद मैंने क्या किया, तो फ़ोन को एक सेटिंग्स का चेंज करना पड़ा, तो उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। मेरा इंटरनेट इशू भी आ रहा था, जब भी मैं किसी को कॉल कर रहा था मैक्सिमम टाइम मुझे सुनाई नहीं दे रहा था। मेरा बात दूसरे तरफ जिसको कॉल कर रहा था उसको सुनाई दे रहा था, मगर मुझे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। तो मैंने सिम को खोला, फिर फ़ोन को भी रीसेट किया, किसी भी तरह से कुछ सॉल्यूशन नहीं निकला। तो मैंने फ़्लाइट मोड पे भी डाल के देख लिया, बहुत कुछ कोशिश किया, तो बाद में मुझे एक्चुअली सॉल्यूशन मिल गया। तो इससे आप क्या कर सकते हो, कॉल का अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है वो भी ठीक हो जाएगा एंड आपका कॉल ड्रॉप हो रहा है वो भी सॉल्यूशन हो जाएगा। एक्चुअली मेरा फ़ोन में एक, एक ही सिम है जियो का, तो इसमें नेटवर्क इशू आ रहा था। तो आपको क्या करना है, आपको पहले सेटिंग्स में जाना है। तो आप सेटिंग्स में जाना, जाने के बाद ये जो नेटवर्क एंड इंटरनेट है इसके अंदर आपको आना है। तो उसके बाद आप एकदम नीचे आइए, नेटवर्क सेटिंग एंड रीसेट बोल के जो ऑप्शन है इसके अंदर आइए। आने के बाद रीसेट सेटिंग कीजिए। जैसे ही करेंगे आपको ये देना पड़ेगा पासकोड। तो जैसे ही आप पासकोड डाल देंगे तो उसके बाद रीसेट सेटिंग बोल के जो ऑप्शन है उस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे ही आप रीसेट सेटिंग करेंगे तो आपका क्या होगा, सब कुछ रीसेट हो जाएगा। Reset all network settings, you can undo this action. ठीक है, तो मैंने दो बार रीसेट कर दिया। तो इससे क्या हो गया, आप अगर कोई अदर स्टेट में हो, आपका सिम अगर अदर स्टेट में है तो रोमिंग डेटा जो है वो ऑफ हो जाएगा। जो आपका जितना भी वाईफाई का पासवर्ड सेव था वो भी चला जाएगा। तो आपको नया से फिर से वाईफाई कनेक्ट करना पड़ेगा, उसमें फिर से पासवर्ड देना पड़ेगा, तो पूरा एकदम सेटिंग रीसेट हो जाएगा। तो इससे आपको सॉल्यूशन क्या मिलेगा कि आपका अगर कोई नेटवर्क इशू आ रहा था तो वो आपका ठीक हो जाएगा। मतलब आप जिस भी नंबर से फ़ोन कर रहे थे, आपको अगर कोई कॉल ड्रॉप हो रहा था या इंटरनेट स्पीड कम आ रहा था तो वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो मेरा भी हो गया, उम्मीद करते हैं आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप अगर ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो। अगर ये प्रॉब्लम आपका इस तरह से सॉल्व नहीं होता है तो आप क्या करना, पावर की के साथ जो वॉल्यूम अप डाउन की है उसको प्रेस करके फ़ोन को टोटली जो है फ़ोन को आपको क्या करना है, फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। तो उससे पहले आप डेटा को पहले सेव कर लीजिए, कॉन्टैक्ट को दूसरी तरफ शिफ्ट कर लीजिए बी सी एफ फाइल में। तो उसके बाद आप इसको पूरी तरह से फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए, तो आपका नया मोबाइल जैसे था उस सिचुएशन में आ जाएगा, आपका जितना भी प्रॉब्लम था सब सॉल्व हो जाएगा। तो thank you for watching this video. If you find the video is helpful then you can subscribe my YouTube channel. I will come such kind of video in future. So thank you very much.